हज़ार बार लोगों ने मुझसे यही क्वेश्चन पूछा है अलग अलग तरीके से पूछा है अलग अलग सर्कमस्टांसेस में पूछा है, लेकिन मेरा जवाब हमेशा एक ही रहता है और हमेशा एक ही रहेगा और वो बिल्कुल सही है, बिल्कुल वैलिड है, उसको जीवन में अपना लेना। आज जो प्रश्न आया है वो है, किसी ने मुझसे पूछा है कि उनका बॉयफ्रेंड उनकी न्यूड पिक्चर्स मांग रहा है। छः महीने साल भर का रिलेशनशिप है, दोनों में प्यार भी बहुत है, लेकिन बॉयफ्रेंड थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड मालूम होता है बार बार न्यूड पिक्चर्स मांगता है। वो ये कहता है हम दोनों एक है, हमने शादी ही करनी है, तो हम में फासला क्यों? हम एक दूसरे का शरीर नहीं देख सकते, एक दूसरे को फील नहीं कर सकते, एक दूसरे के साथ संबंध नहीं बना सकते। इनका बॉयफ्रेंड तो न्यूड पिक्चर्स मांग रहा है, किसी का बॉयफ्रेंड या किसी की गर्लफ्रेंड उनके साथ सेक्स की भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों मेरी बात को गांठ मार लेना, अगर कोई भी इंसान कितना ही आपसे प्यार करता हो या दिखता है कि प्यार करता है, आपसे आपकी न्यूड तस्वीरें मांग रहा है, तो वो इंसान आपको प्यार नहीं करता। ये बात मैं स्टैम्प पेपर पे लिख के दे सकता हूं आपको। जो इंसान आपकी जिंदगी को खतरे में डाल रहा है, आपकी पिक्चर्स को इंटरनेट की गंदगी में उतार रहा है, चाहे वो इनडायरेक्टली उतार रहा हो, आगे फोन भी चोरी हो सकता है, आगे कैमरा भी चोरी हो सकता है, आगे आपका डेटा भी लीक हो सकता है, आगे वही बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड आपको ब्लैकमेल भी कर सकता है। जो इंसान इतनी जरूरी बात को इग्नोर करके आज आपसे कह रहा हो कि मुझे न्यूड पिक्चर्स भेज दो, वो इंसान आपको प्यार नहीं करता, अपना भविष्य आपके साथ नहीं देखता, बिल्कुल भी नहीं देखता। उसको आपकी इज्जत की चिंता नहीं है, उसको ये नहीं पता कि आप समाज में नंगे हो जाओगे अगर किसी ने वो न्यूड पिक्चर्स देख ली या कहीं वो लीक हो गई या किसी पॉर्न साइट पे चली गई तो कोई आपको ब्लैकमेल कर सकता है, गलत इस्तेमाल कर सकता है आपका। कितना बुरा हो सकता है यार ये न्यूड पिक्चर्स के चक्कर में, और तो भी उसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि वो आपसे न्यूड पिक्चर्स मांग रहा है। प्यार क्या, मैं तो कह रहा हूं वो आपसे नफरत करने के लायक भी नहीं है। उसके लिए आप सिर्फ एक शरीर हो जिसका वो इस्तेमाल करना चाहता है और कुछ नहीं हो। बिल्कुल ब्लंटली ये बात बोल रहा हूं, और कोई इंसान जो अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड से ऐसे न्यूड्स मांगता हो वो सुन रहा हो तो मेरी बात समझ लेना, तुम उससे प्यार नहीं करते, उससे नफरत करते हो, कोई शायद बदला लेना चाहते हो उससे, आगे ब्लैकमेलिंग का स्कोप रखना चाहते हो। क्या डेटा रिकवर करना मुश्किल होता है? क्या फोन चोरी नहीं होते? क्या मेमोरी कार्ड चोरी नहीं होते? क्या पुराने लैपटॉप बेचते नहीं हो? मैं तुमसे सच्चा प्यार करता हूं। क्या प्यार करते हो यार तुम? प्यार का शरीर का प्यार होता है, प्यार तो मन का प्यार होता है, आत्मा का प्यार होता है। आप एक इंसान के साथ पूरा जीवन जीने के सपने संजोते हो, उसकी बॉडी के लिए फ्रस्ट्रेटेड नहीं हो जाते। आगे शादी तो हो ही जानी है ना, रिलेशनशिप तो बन ही जाना है ना। इतनी फ्रस्ट्रेशन मतलब आपकी मंशा गलत है और घटिया है, या कोई सेक्स की रिक्वेस्ट करने लगता है। आपके पार्टनर का अगर मन नहीं है, वो ये कह रहे हैं कि शादी के बाद ही हम संबंध बनाएंगे, तो आपकी इतनी हिम्मत कैसे हो रही है कि आप उनको ब्लैकमेल कर रहे हो, आप उनको पुश कर रहे हो रिलेशनशिप बनाने के लिए? आप तो सीधे सीधे साबित कर रहे हो कि भैया मैं तुम्हारी बॉडी से प्यार करता हूं, तुम्हारे मन, तुम्हारी सोच, तुम्हारी लाइफ मेरे लिए कोई वैल्यू नहीं रखती। और फिर जब बॉडी मिल जाएगी या न्यूड्स मिल जाएंगे तो क्या होगा? मैं बताता हूं क्या क्या होगा। आप बोर हो जाओगे, चार छह महीने में बोर होके उनका फोन उठाना बंद कर दोगे, उनको ब्लॉक कर दोगे, और वो ज्यादा परेशान करेंगे तो बोल दोगे कि तुम्हारी पिक्चर लीक कर दूंगा, या उन्हीं को जज करने लगोगे, जिस इंसान ने मुझे न्यूड्स भेज दी हो सकता है किसी और को भी भेजता हो।
वो मेरा जीवन साथी क्या बनेगा? मुझे तो एक शरीफ इंसान चाहिए जो मेरे को मना कर देता। देख लो अपना दोगलापन। करते हैं ऐसा, बहुत लोग करते हैं। या माँ बाप का बहाना डाल दोगे, कुछ ना कुछ करके उस इंसान से भाग जाओगे, क्योंकि आपका मन तो भर गया ना। आपको जो चीज चाहिए थी वो उस बेवकूफ इंसान ने सीधेपन में आपको दे दी। जितने भी मेरे भाई बहन हैं, दोस्त हैं, प्लीज आपसे request है, हाथ जोड़ के विनती है, कसम खा लो कभी भी इंटरनेट पे या कभी भी कैसे भी अपने न्यूड्स ना क्लिक करने हैं, ना लीक करने हैं, ना किसी को सेंड करने हैं, कुछ भी हो जाए। रिश्ता तोड़ने का ब्लैकमेल करना है ना, आप तोड़ दो रिश्ता। ऐसे इंसान से कभी भी रिश्ता मत रखना। चार छह महीने का जो दुख होगा ना वो सह लेना। जो ब्लैकमेलिंग सहने का दुख होता है ना, जो जब पिक्चर्स लीक हो जाती है तब दुख होता है, वो बहुत बड़ा दुख होता है, उससे लोग पार नहीं पा पाते। तो इससे अच्छा है आज ऐसे घटिया इंसान से रिश्ता तोड़ने का दुख कर लो, कोई बात नहीं, महीने दो महीने में सब ठीक हो जाएगा। लेकिन आपने ये गलत हरकत बिल्कुल भी नहीं करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए। और मैं तो ये कहता हूं कि बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड को जज करने का सबसे बड़ा तरीका ही यही है कि आप ये नोटिस कर लो क्या वो आपकी बॉडी के प्रति इन्फैचुएटेड है, क्या उनको सिर्फ आपकी बॉडी चाहिए, आपका शरीर चाहिए, या आपका मन चाहिए, आपका साथ चाहिए। वो आपके साथ पूरा जीवन व्यतीत करने के सपने देखते हैं। क्लियरली पता चल जाएगा, और कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। Thank you.